स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel computer facts RBL में। आज की हमारी जो क्लास होने वाली है वो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में, कंप्यूटर में जनरेशन क्या होती हैं, कंप्यूटर में पीढ़ियाँ क्या होती हैं, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि जनरेशन ऑफ कंप्यूटर क्या होती हैं, कंप्यूटर की पीढ़ियाँ क्या होती हैं। तो देखिए, जैसे हम लोगों की जनरेशन अभी तक विकसित हुई हैं, वैसे ही कंप्यूटर में जनरेशन क्या हुई हैं, विकसित हुई हैं। तो कंप्यूटर में अगर कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर में अभी टोटल कितनी जनरेशन विकसित हो चुकी हैं, तो अभी फाइव जनरेशन हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। फाइव जनरेशन में जो हमारी फर्स्ट जनरेशन थी उसके बारे में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट जनरेशन जो हमारी थी वो 1942 से उन्नीस सौ जो है पचपन के बीच में चली थी। 1942 से 1955 के बीच में चली थी। इस जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब टेक्नोलॉजी यानी कि निर्वात वाल जिसको हिंदी में बोलते हैं का प्रयोग किया गया था। इसमें क्वेश्चन जो पूछा जाएगा आपके एग्जाम में वो पूछा जाएगा कि फर्स्ट जनरेशन में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी, तो वैक्यूम ट्यूब इंग्लिश में हो सकता है और हिंदी में निर्वात वाल का यूज़ किया गया था। और आपसे क्वेश्चंस जो बनाएगा वो बनाएगा कि इस जनरेशन में कंप्यूटर के आकार क्या होते थे, मतलब साइज़ में बहुत बड़े होते थे और वर्किंग इनकी स्पीड जो होती थी वेरी स्लो होती थी, बहुत स्लो होती थी। और इसकर इसमें भाषा की बात करें तो इसमें भाषा आपकी मशीनरी भाषा होती थी, इसमें बाइनरी लैंग्वेज का यूज़ किया जाता था। उसके बाद हम बात करेंगे इस जनरेशन में कौन-कौन से कंप्यूटर यूज़ हुए। तो इस जनरेशन में सबसे पहला तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि फर्स्ट जनरेशन में यूज़ होने वाले कंप्यूटर के नेम आपको बताने होंगे। तो सबसे पहले एनियाक होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो फुल फॉर्म्स आपको जो है हम इसी पीडीएफ में प्रोवाइड कराने वाले हैं। इसके बाद आपका एडवसैक हो जाएगा, यूनिवैक हो जाएगा, मार्क फर्स्ट हो जाएगा, आईबीएम की जो सीरीज़ आपकी आई थी 701 आई थी। उसके बाद आईबीएम की आपको जी आपकी जो सीरीज़ है वो 650 है, 650 है, ये आईबीएम की सीरीज़ थी। अब इसमें किसका यूज़ किया गया था, पंच कार्ड में। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा गया है और ओ लेवल ट्रिपल सी के एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस पूछा गया है। पेपर टेप पर आधारित था ये जो टेक्नोलॉजी थी, ये जो फर्स्ट जनरेशन थी वो कैस पे थी, पेपर टेप पर आधारित थी। इनमें निम्न स्तरीय भाषा यानी कि मशीन लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था। निम्न स्तरीय भाषा को हम क्या बोलते हैं, मशीन लेवल लैंग्वेज बोलते हैं। आगे हम बात करेंगे तो इसका यूज़ किस पर्पस के लिए गया, किया गया था, तो इसका साइंस के यानी कि वैज्ञानिक क्षेत्र के लिए और किसके लिए, डिफेंस के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था। कौन सी जनरेशन की बात कर रहे थे हम, तो हम फर्स्ट जनरेशन की अभी तक बात कर रहे थे। अब फर्स्ट जनरेशन के बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया सेकेंड जनरेशन, तो सेकेंड जनरेशन आपकी कब से चली थी, 1956 से 1964 के बीच में जो है आपकी सेकेंड जनरेशन चली थी आपकी।
इस जनरेशन में ट्रांजिस्टर टेक्नोलॉजी का यूज़ हुआ था। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें बनेगा कि सेकंड जनरेशन में कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया था, तो ट्रांजिस्टर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया था। अब उसके बाद क्वेश्चन पूछा जाएगा इस जनरेशन में कौन-कौन सी जो है कौन-कौन से कंप्यूटर का इस्तेमाल किया गया था। इस जनरेशन के कंप्यूटर जो हैं वो कौन से हैं, हनीवेल हैं, चार सौ, आई बी एम सात जीरो नौ चार है, सी डी सी सोलह जीरो चार ई टी सी, और भी बहुत सारे थे, बट ये आपके क्या हैं, ये इंपॉर्टेंट आपके क्या हैं, कंप्यूटर हैं। इसमें असेंबली लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था और फोरट्रान लैंग्वेज का, उसके साथ साथ में कोबोल लैंग्वेज का भी इस्तेमाल किया गया। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि फर्स्ट हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यानी कि फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है, तो वो हमारी है फार्मूला ट्रांसलेटर। क्या है, फार्मूला ट्रांसलेटर जो हमारी है वो फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज है। इसके बाद इसका यूज़ कहाँ पे किया गया था, तो इसका यूज़ वैज्ञानिक क्षेत्र में और व्यवसाय के क्षेत्र में इसका इस्तेमाल किया गया था। और इसमें जो मेमोरी लगी थी वो कौन सी लगी थी, मैग्नेटिक मेमोरी, जिसको हम चुंबकीय मेमोरी के नाम से जानते थे, या फिर चुंबकीय टेप का इस्तेमाल किया गया। इसके बाद मैग्नेटिक डिस्क का उपयोग भी इसमें किया गया। आगे हम बात करेंगे थर्ड जनरेशन में। थर्ड जनरेशन की बात करेंगे तो थर्ड जनरेशन में हमारा क्या यूज़ होता है, आईसी यूज़ होता है। आईसी जो हमारी होती है उसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। ये जो आईसी है ये थर्ड जनरेशन में यूज़ होने वाली क्या थी, टेक्नोलॉजी थी। और ये जो जनरेशन थी ये 1965 से लेके 1975 के बीच में ये जनरेशन चली थी। और इसमें टेक्नोलॉजी जो थी हमारी थी वो आईसी थी। आईसी को आपको नहीं भूलना है थर्ड जनरेशन से। अब इसके बाद हम बात करेंगे इसमें कौन-कौन से कंप्यूटर यूज़ किए गए थे, तो आई बी एम 360, आई बी एम 370 और सी डी सी छाछठ सौ, ये आपका फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था। फर्स्ट सुपर कंप्यूटर जो आपका था वो सी डी सी कौन सा था, छाछठ सौ था। अगर हम बात करें आगे तो इसमें multi processing time sharing operating system का यूज़ किया गया था, यानी कि प्रयोग किया गया था। इसमें हाई लेवल लैंग्वेज में कौन-कौन सी लैंग्वेज का यूज़ किया गया था, तो कोबोल का यूज़ किया गया था, पास्कल का यूज़ किया गया था, बेसिक का यूज़ किया गया था और आपका एल्गोल का यूज़ किया गया था। इसके बाद आईसी जो है वो सिलिकॉन धातु की बनी होती है। कई बार क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आईसी जो होती है वो कौन सी धातु से बनी होती है, तो आईसी सिलिकॉन धातु से बनी होती है जो कि आपकी सेमीकंडक्टर होती है। सेमीकंडक्टर का मतलब होता है अर्धचालक। अर्धचालक आपकी ये धातु होती है जिसका नाम होता है सिलिकॉन। और सिलिकॉन धातु जो होती है वो कहाँ पाई जाती है, तो सिलिकॉन धातु बेंगलुरु में पाई जाती है। कहाँ पे पाई जाती है, बेंगलुरु में पाई जाती है। आईसी की खोज सबसे पहले यानी कि आईसी की खोज किसने की थी? तो जे एस किल्बी ने की थी, किल्बी ने की थी। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। बेंगलुरु को हम क्या बोलते हैं? सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। बेंगलुरु को हम क्या कहते हैं? सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। ये थर्ड जनरेशन के आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए थे। आगे चलते हैं फोर्थ जनरेशन के बारे में। तो फोर्थ जनरेशन में इस जनरेशन की जो स्टार्टिंग थी वो 1971 से 1985 के बीच में थी। इस जनरेशन में माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर के साथ साथ में वीएलएसआई, इसका मतलब है very large scale integrated circuit का यूज़ किया गया था। अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया था तो माइक्रो प्रोसेसर और वीएलएसआई का यूज़ किया गया था फोर्थ जनरेशन में। इस जनरेशन में हाई लेवल लैंग्वेज जैसी सी, सी प्लस प्लस, डेटाबेस का प्रयोग किया गया था। इसमें कौन-कौन सी लैंग्वेज थी? तो वो हाई लेवल लैंग्वेज थी सी, सी प्लस प्लस और आपका डेटाबेस। इस तरीके से लैंग्वेज का यूज़ किया गया था। इसमें एप्पल का जो पीस, एप्पल का पीसी जो है आपका डेक टेन जो है आईबीएम का तैंतालीस इकतालीस कंप्यूटर का यूज़ किया गया था। बहुत आकार में बहुत ही छोटे कंप्यूटर होते थे। फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर क्या होते थे? बहुत छोटे होते थे। इनको आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जा सकते थे। मेमोरी क्षमता इनकी क्या थी? बहुत बड़ी बढ़िया थी, यानी कि बहुत अधिक इसकी मेमोरी कैपेसिटी थी। आगे हम बात करेंगे फिफ्थ जनरेशन की। तो फिफ्थ जनरेशन का जो हमारा था वो 1985 से लेके प्रेजेंट तक, अभी तक हमारी फिफ्थ जनरेशन चल रही है। और हमने बताया कि अभी तक हमारी कितनी जनरेशन विकसित हो चुकी हैं, तो टोटल पाँच जनरेशन विकसित हो चुकी हैं। इसमें AI का यूज़ किया गया था। AI का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको हम कृत्रिम बुद्धि के नाम से जानते हैं। कृत्रिम बुद्धि का इस्तेमाल किया गया था। जैसे आपका रोबोटिक्स होता है, जैसे आपका क्या होता है, रोबोट होता है। कृत्रिम बुद्धि का मतलब होता है कि ऐसे बुद्धि जो मानव द्वारा बनाई गई है, जैसे आपका एक बनाया गया है, रोबोट बनाया गया है, इसमें इंटेलिजेंस जो है आपकी आर्टिफिशियल डाली गई है। और इसमें एस एल एस I का भी यूज़ हुआ था और यू एल एस I का भी यूज़ हुआ था, जिसको हम क्या बोलते हैं, super large scale integrated chip बोलते हैं। और यहाँ पे हो जाएगा अल्ट्रा लार्ज स्क्रॉल इंटीग्रेटेड हो जाएगा। इसमें भी हाई लेवल लैंग्वेज जैसे C, C plus plus, Java, dot net, Lisp, ये सब भाषाओं का, इन लैंग्वेज का यूज़ किया गया था। Laptop, IBM, notebook, ultrabook, super computer, इन जो है कंप्यूटर के इन जनरेशन के क्या हैं, एग्जाम्पल हैं। इस जनरेशन में ऑप्टिकल डिस्क जैसे CD, DVD, BRD, optical disc आपको पता होगा कि क्या होता है, जैसे सीडी होता है, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऑप्टिकल, ऑप्टिकल डिस्क के एग्जाम्पल क्या होते हैं, तो सीडी होता है और आपका डीवीडी होता है, डीवीडी के बाद आपका क्या होता है, बीआरडी होता है।
बीआरडी मीन होता है ब्लू रे डिस्क। इसमें क्या करते हैं, डेटा को हम टेम्परेरी डेटा को हम परमानेंट स्टोर करते हैं। सीडी की स्टोरेज कैपेसिटी 700 एमबी होती है, डीवीडी की 4.7 जीबी होती है और बीआरडी की 25 जीबी से लेके 50 जीबी के बीच में होती है। इसके बाद इसमें वर्चुअल कार्ड का यूज़ हुआ था, यानी कि मेमोरी कार्ड और वर्चुअल मेमोरी का भी इसमें इस्तेमाल किया गया था। अभी तक टोटल जो जनरेशन हमारी है वो पाँच जनरेशन विकसित हो चुकी हैं और सबसे पहले आपको याद करना है कि किस जनरेशन में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी और कौन से जनरेशन के कौन-कौन से कंप्यूटर हैं और किस जनरेशन में कौन सी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है। हमारी वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। अगर आपको वीडियोज़ अच्छी लगी है तो आप लाइक, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। इसी तरीके से हम वीडियोज़ इसी चैनल पे लाते रहेंगे। अगर आप हमारे जो है टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हैं, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी, इस जो है टेलीग्राम चैनल पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ये सेम पीडीएफ आपको बिना किसी पेमेंट की पीडीएफ फ्री मिलेगी, लेकिन आपको जाना है COMPUTER FACTS RBL किस चैनल पे जाना है तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। Thank you for watching, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।